यह राहास शंक बहुत बरा शंक है ये वेलकम तो Cindy my new vlog दोस्तो आज हम पहुँचे हैं दिली में दिली में हम शादि नहीं आयता है इसे इमें शतरपूर में शतरपूर में बहुत बड़ा मंदिर है आप मेरे पीछे पूसा कि जह सकते हो और आपको आगे दिखाते हैं गाइस आप देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू है बहुत अच्छा मंदी रहिए अभी आपको और अंदर लेकर जाएंगे गाइस मैं तो पहली बार ऐसा देखा है गाइस की भोले नात का तिर्शूल देखिये यह इतना प्यारा लग रहा है दूप बहुत पड़ रही है दोस्तों यह सामने कच्छवा दे सकते हो कच्छवे को पर एक तिर्शूल बना हुआ है तिर्शूल बहुत बड़ा है कम सब पचास फिट हुचा है और कच्छवा आप दे सकते हो बहुत बड़ा कच्छवा है गाइस आपको शंक दिखाते हैं बहुत बड़ा शंक है यहाँ पर अभी दिखाते हैं एक सेकेट पहले यह देख लीजी आप लोग बहुत सारे कबूतर बैठे हैं गाइस मंदिर के उपर पहले जिखाएंगे हाथी दिखाएंगे आप लोगों को अभी दोस्तों यह सामने दे सकते हो इदर भावन पर एक ताला लग हुआ है काफी बड़ा ताला है ऐसे देखने में लग रहा जासे एक दो गुंटल का ताला हो, देखने में तो बहुत बड़ा लग रहा है, और यहां आगे जाना मना है, सामने एक भवन देख सकते हो, काफी कबूतर ही कबूतर बैठे, पीछे एक बजरंग बिली जी की मूरती है, और सामने एक गंटा गर है, एक गंटा लगा रखा, काफी बड़ा गंटा है, दोस्तों इदर देखो आप, इदर दो हाथियों की मूरती बनी ही है, और यह भवन देख सकता है, कि इतना बड़ा भवन है, यह दिली चहतरपुर में है, और आप सामने देख सकते हो, हाथि की कितनी बड़ी मूरती है, दोस्तों आप बिल्गुआ पास से दे सकते हो, ऐसे लगा है, जैसे सच में आती खड़ा है, देखे में तो काफी बड़ा लग रहा है, जैसे बिल्कुल असली है, सामने भामन पर गेट पर यह दो साम की मूरती बनी हुई है, अभी थोड़ा और अंदर चलते हैं, दोस्तों एक आथि सर्फ बना हुआ है, आगे थोड़ा काम चला आप सामने एक गाय की मूरती दे सकते हो, बहुत प्यारा मंदिर हो, काफी बहुत बड़ी जगा है, और यहां घूमने में भी कमचंग में एक देड़ घंटा लग जागा, हुआ है, इस नहां जागा है, यहां जागा है, भर्ज़ कर फेड़ी जाल थाक पंदर खेड़ जागे हैं, खोड़ा दोस्तों एक खेड़ जागे हैं, बहुआ हैं, अप्यार खेड़ी कारा बना है, कि दोस्तों कित्मा प्यारा अच्छा व्यू है और कितनी अच्छी जगा है अब मंदिर के अंदर की जगा देख सकते हो कितनी प्यारी लग रही है और इस तरब देख सकते हो काफी लोग सेलफी फोटो लेने आते हैं लोग और सामने एक मंदिर है और सामने मंदिर देख सकते हैं आप कितना प्यारा मंदिर लग रहा है और समझे हुआ है ऐसी आधी रहा है बहुत ही प्यारा लग रहा है और इससे आगे आपको लेके चलते हैं अभी आपको और दिखाते हैं अभी बजरंग बली जी की मूर्ती है आगे काफी बड़ी और काफी बहुत अच्छा लग रहा देखने भी यहां बहुत सुंदर जगा है यह हमारे भाई अनुमान जी की मूर्ती को ढूंड रहे हैं आजो हम आपको लिखाते हैं आप एक सामने मंदिर दे सकते हो कितना प्यारा लग रहा है और यह आगा हम हनुमान जी की मूर्ती के पास अब यह आपको अंदर लेके चलते हैं दोस्तों हम पहुंच चुके हैं हनुमान जी की मूर्ती के पास आप देख सकते हो सामने हनुमान जी की मूर्ती कितनी बड़ी है और हम आखिरकार यहां पहुंचिया है चार बज़े के बाद एंट्री होती है मैं थोड़ा टाइम लगी अंदर आने में अब यह आपको और पास लेके चलते हैं दोस्तों आप बजरंग बली जी की मूर्ती देख सकते हो कितनी बड़ी है दोस्तों यहां तो देखने में लग रहा है कि इनको गदा भी बहुत बड़ा है जो इनके हाथ में देखने से ते ऐसा लग रहा है जैसे पचास फिट का तो दोस्तों यह गदा यह गदा है बाकि आप दे सकते हो बजरंग बली जी को हम तो चीटियों की तरह लग रहे हैं छोटे छोटे दोस्तों मैं पहली बार आया हूँ और च्छतरबुन में और बहुत अच्छा लग रहा है मन खुश हो गया दोस्तों आज के ब्लोग यहीं खत्म करते हैं मिलते हैं अगले नेक्स ब्लोग में दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो में कोमेंट बॉक्स में लिखना जाए बजरंग बली ठीके दोस्तों पाए